तेजस 24 में अगली बड़ी खबर उत्तर प्रदेश से आ रही है। CM Yogi आज यूपी के सभी जिला अधिकारियों के साथ बैठक करने वाले हैं और ये मीटिंग शाम 6 बजे वर्चुअली होगी, जिसमें यूपी के एसएसपी, एसपी, सीओ, एसएचओ भी शामिल होंगे। जानकारी के मुताबिक CM Yogi इस बैठक में कई अहम मुद्दों पर चर्चा कर सकते हैं। आप देख रहे हैं कि उत्तर प्रदेश में जब से योगी सरकार 2.0 बनी है, मुख्यमंत्री yogi adityanath काफी सख्त हैं और कानून व्यवस्था पर वो कोई भी रिस्क लेना नहीं चाहते हैं और इसीलिए ये वर्चुअली जो बैठक शाम 6 बजे होने जा रही है काफी अहम है। इसमें एसएसपी, एसपी, सीओ, एसएचओ सभी शामिल हैं और मुख्यमंत्री yogi adityanath की तरफ से प्रदेश की कानून व्यवस्था को लेकर तमाम अहम निर्देश दिए जा सकते हैं। और साथ ही आप ये भी देख रहे हैं कि तमाम मस्जिद और मंदिरों से लाउड स्पीकर रिमूव या आवाज धीमी करने का भी एक्शन लगातार जारी है।
यूपी के मुख्यमंत्री yogi adityanath आज एक बड़ी बैठक करेंगे, जिसमें प्रदेश की सभी डीएम, एसएसपी, एसपी, सीओ और एसएचओ शामिल होंगे। ये बैठक आज शाम 6 बजे होगी। CM Yogi वर्चुअल इस बैठक में हिस्सा लेंगे, जिसमें कई अहम मुद्दों को लेकर बात होगी। वहीं CM Yogi ने अपने मंत्रियों से 3 महीने के अंदर उनके और उनके परिवारों के मालिकाना हक वाली सभी संपत्तियों की घोषणा करने का निर्देश दिया है। साथ ही आईएएस आईपीएस अधिकारियों को समान विवरण ऑनलाइन साझा करने के लिए कहा गया है। यूपी में धार्मिक स्थलों से लाउडस्पीकरों का शोर कम किए जाने को लेकर जारी CM yogi adityanath के दिशा निर्देशों का पालन करते हुए संगम नगरी प्रयागराज की जामा मस्जिद ने अनूठी पहल की है। इसके तहत मस्जिद में लगे 6 लाउडस्पीकरों में से 4 को हटा दिया गया है, जबकि बाकी बचे 2 का वॉल्यूम भी कम कर दिया गया है। इतना ही नहीं, बचे हुए दोनों लाउडस्पीकरों की दिशा भी बदल दी गई है। हाईकोर्ट के आदेश के बाद यूपी में करीब 125 लाउडस्पीकर प्रशासन ने हटवा दिए हैं और कई लाउडस्पीकरों की आवाज कम कर दी गई है। उत्तर प्रदेश के कई धार्मिक स्थलों में लाउडस्पीकर या तो उतार लिए गए हैं या उनकी आवाज धीमी की गई है। यह कार्रवाई मुख्यमंत्री योगी के निर्देश के बाद हुई है। उन्होंने कहा था कि धार्मिक स्थलों में सामान्य मानक के अनुसार ही लाउडस्पीकर बजे और उनकी आवाज सिर्फ धार्मिक परिसर के अंदर तक ही रहे। इस बीच सरकार ने तेज आवाज में लाउडस्पीकर बजाने वालों की रिपोर्ट मांगी है। इधर मुजफ्फरनगर में धार्मिक स्थलों से लाउडस्पीकर उतारने शुरू कर दिए गए हैं। पुलिस की अपील के बाद मंदिर मस्जिद से लाउडस्पीकर उतार दिए गए। यूपी में लाउडस्पीकर को लेकर की जा रही प्रशासन की सख्ती का असर दिखने लगा है। सीतापुर में पुलिस और प्रशासन की मौजूदगी में धार्मिक स्थलों से लाउडस्पीकर उतार दिए गए। साथ ही बिना इजाजत लगाए गए लाउडस्पीकरों को भी हटा दिया गया। साफ निर्देश है कि नई जगह पर लाउडस्पीकर बजाने के लिए परमिशन लेनी होगी। इजाजत मिलने के बाद मानक के तहत लाउडस्पीकर की आवाज रखनी होगी। इस बीच सरकार ने तेज आवाज में लाउडस्पीकर बजाने वालों की रिपोर्ट मांगी है। हर जिला प्रशासन को ये रिपोर्ट 30 अप्रैल तक देनी होगी।
यूपी में अतिक्रमण के साथ साथ लाउडस्पीकर को भी लेकर अभियान चल रहा है। CM Yogi ने इसको लेकर सख्त निर्देश जारी किए हैं। कहा है कि कानून का पालन किया जाए। इसे देखते हुए लखनऊ में अभियान चलाया गया। पुलिस ने डीसीपी वेस्ट, एडीसीपी वेस्ट की अगुवाई में कैसरबाग नाका और अमीनाबाद क्षेत्र में धार्मिक स्थलों से लाउडस्पीकर उतरवा दिए। इसके साथ ही आला अधिकारियों ने प्रदेश भर के करीब 40,000 धर्म गुरुओं से बात की है। सभी से लाउडस्पीकर की आवाज कम करने की अपील की गई है। त्योहार पर भी विशेष ध्यान रखा जाए।
वाराणसी के काशी विश्वनाथ ज्ञानवापी परिसर में श्रृंगार गौरी मंदिर का सर्वे और वीडियोग्राफी होगा। मंगलवार को सिविल कोर्ट ने 3 मई से सर्वे और वीडियोग्राफी कर 10 मई तक रिपोर्ट सबमिट करने का अहम आदेश दिया। श्रृंगार गौरी मंदिर में नियमित पूजा को लेकर एक याचिका दाखिल की गई थी। सर्वे और वीडियोग्राफी के खिलाफ हाईकोर्ट में अंजुमन इंतजामिया मस्जिद कमेटी की दाखिल आपत्ति भी खारिज हो चुकी है।